Assalamualaikum sixth class, your English teacher here, Miss Natasha, and this is our lecture number 9. पिछले लेक्चर तक हमने ये पढ़ लिया था कि रस्सी टूट चुकी थी तो क्या किया एक शख्स ने उसने अंगूरों की बेल की एक पगडंडी जैसी शाख काट ली, दुमदार, जैसे वो दुम की तरह लटकती हुई लंबी। उसने क्या किया? उसने रस्सी के सिरे से बाँध दी और आखिर में क्या कहा क्या एक बच्चा भी अब घंटी को बजा सकता है। आप न्यू पैराग्राफ में पढ़ते हैं। A few days later, the people heard the bell ringing one hot sleepy afternoon. कुछ दिनों बाद लोगों ने सुना। लोगों ने क्या सुना? वो कहते हैं एक कड़कती सोती हुई सपैर के वक्त उन्होंने आवाज़ सुनी घंटी की बजने की। They were surprised वो हैरान थे because the bell had not rung for a very long time वो हैरान थे क्योंकि काफ़ी लंबे अरसे से घंटी की आवाज़ किसने नहीं सुनी थी और घंटी नहीं बजी थी। So some of them ran to the market place उनमें से कुछ लोग भाग कर बाज़ार पहुँचे and one of the जजेस too rushed there और उन काजियों में से कुछ भाग के वहाँ पर पहुँचे। But when they reach the spot जब वो उस जगह पर पहुँचे स्पॉट का मतलब क्या है? जगह। स्पॉट मीन्स जगह। All that they found was an old horse eating the grape vine fastened to the rope. जब वो वहाँ पर पहुँचे तो उन्होंने क्या पाया? एक बूढ़ा घोड़ा वहाँ पर उस अंगूरों की बेल को खा रहा था जो रस्सी के साथ बंधी हुई थी फास्टेंड बंधी हुई। Of course every time he gave a tug at grape vine the bell rang वो जैसे ही उसको खाने के लिए, चबाने के लिए खींचता तो यह उस अंगूरों की बेल को, अंगूरों की बेल को खींचता तो वो घंटी बजती थी। Some people grumbled and said कुछ लोगों ने बड़बड़ाया और कहा कि what a joke ये क्या मजाक है। A horse ringing the bell एक घोड़ा घंटी बजा रहा है। बट द जजेस सेड लेकिन बट द जज सेड लेकिन काजी ने कहा even a horse can ring the king's bell of justice क्यों नहीं? घोड़ा भी बादशाह की इंसाफी घंटी बजा सकता है। You can see he is half starved अब देख सकते हैं कि वो आधा भूखा है and he has rung the bell to complain against his master उसने घंटी बजाई कि वो अपने मालिक के खिलाफ शिकायत कर सके। Who is the master of this horse इस घोड़े का मालिक कौन है? बच्चों, आगे जाने से पहले यहाँ पे थोड़ा सा एक्सप्लेन कर लेते हैं। ये एक मिसअंडरस्टैंडिंग थी, गलत फहमी। अब गलत फहमी इंसाफ के लिए कैसे सही बनी? वो ये था कि घोड़ा भूखा था और उसने जाके सिर्फ अंगूरों की बेल को खाना शुरू किया।
खुराक समझ के। दैट्स ऑल अब एक जानवर में इतना सेंस उस वक्त नहीं था, ना हो सकता है कि वो जाके घंटी बजाए और ये बात जानता हो घोड़ा कि ये इंसाफ की घंटी है। इंसाफ के लिए है और यहाँ पे लगी हुई है तो वो बजाएगा तो उसे इंसाफ मिलेगा। ऐसा कुछ नहीं था, वो सिर्फ भूखा था और वो खा रहा था। लेकिन चूँकि लोग अब इस बात का मजाक बनाने लगे या मजाक बनाते आगे जाके, तो काजी ने क्या कहा कि क्यों नहीं इस रियाया में यहाँ तक के जानवर भी आके घंटी बजा सकता है अगर उसे इंसाफ की ज़रूरत है। आप देख सकते हैं कि वो आधा भूखा है और वो शिकायत कर रहा है अपने मालिक के ख़िलाफ़। अब यकीनन वहाँ पे सबकी एक ही सोच थी कि उस ज़माने में या किसी भी आने वाले वक्त में नॉर्मली जितने भी हॉर्सेस होते हैं वो अपने मास्टर के साथ रहते हैं, कभी उनको एक वाइल्ड एनिमल नहीं माना गया। नॉर्मली हॉर्सेस ऐसा जानवर है जिसको मोस्टली लोग पेट एनिमल में काउंट करते हैं, पालतू जानवर में काउंट करते हैं। तो तभी उस काजी ने कहा कि उसका मालिक कौन है, क्योंकि डायरेक्ट उसने ये नहीं कहा कि इसका मालिक कौन हो सकता है या कोई इसका मालिक है या नहीं, बल्कि काजी ने कहा कि इसका मालिक कौन है, डायरेक्ट मालिक की बात की। यकीनन यहाँ पे ये पॉइंट भी बनता है कि horse is a pet animal, consider considered as a pet animal. मैं इसे हंड्रेड परसेंट नहीं कर रही, लेकिन कंसीडरेशन में आ सकता है कि मोस्टली लोग घोड़े को पालना पसंद करते हैं। तो यहाँ पे भी वही बात की गई। अब नेक्स्ट लेक्चर में देखते हैं कि आगे क्या होता है। Thank you so much.